ਅਯੋਧਿਆ ਨਗਰੀ ਦੇ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਜੋ ਕਿ 19 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਪੈਦਲ ਯਾਤਰਾ ਕਰਕੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਆਵਰਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਕਾ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਅੱਜ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਔਰ ਤਕਰੀਬਨ 14,000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਯਾਤਰਾ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਤੈਅ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਜੀ, 14,000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕੀਤਾ, ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਨੂੰ, ਕੀ ਮਕਸਦ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੇ ਹੋ?
Thank you so much sir. और uh, मैंने अपनी जर्नी जो स्टार्ट करी है वो नेशंस को एक नई दिशा दिखाने के लिए और यंग जनरेशन्स को ये बताने के लिए कि हमारे पास हमारी दो माएँ हैं, एक जिसने हमें नौ महीने पेट में रखा और एक जिसने जन्म देने के तुरंत बाद हमें ऑक्सीजन दी, पानी दिया, खाना दिया। आज अपनी मदरलैंड की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम Climate Change जैसे बड़े मुद्दे से सफ़र कर रहे हैं। आज हमारे पास में सी लेवल ऊपर आता चला जा रहा है, आज हम हीट वेव से बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। इस बार टेम्परेचर आपने देखा होगा, चाहे पंजाब की बात करें तो फोर्टी एट डिग्री सेल्सियस के ऊपर भी जा चुका था। इसी चीज़ को लेकर मैं यंग जनरेशन को इन्फ्लुएंस करने के लिए पूरे देश में सोलह हज़ार किलोमीटर पैदल चल रहा हूँ और अभी तक फ़िलहाल मैं उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल और लद्दाख से मैं कश्मीर गया। कश्मीर से मैं पंजाब, पठानकोट आया, होशियारपुर गया, जलंधर गया, अमृतसर गया, सुल्तानपुर लोधी पहुँच के हमारी पद्मश्री सीचेवाल जी से मुलाकात हुई और यहाँ पे सभी जिले के माननीय जिला अधिकारी को मिलकर ज्ञापन दिया गया। ज्ञापन देने के साथ साथ उनको शिक्षा व्यवस्था के अंदर एक पॉलिसी डिमांड करने की बात की गई और साथ ही पर्यावरण में युवाओं को लेके आया जाए उसको लेके फ़िलहाल काम किया गया। और अभी तक आप, आपके प्रदेश में हम पाँच हज़ार पेड़ लगा चुके हैं। पूरे देश की केवल बात करें तो हम छत्तीस हज़ार से ज़्यादा पेड़ अभी तक लगा चुका हूँ।
आशुतोष जी, आपकी ज़िंदगी से एक सवाल है, कितनी एज होगी है, कितना पढ़े लिखे हो?
जी सर। पच्चीस साल मेरी एज है, पच्चीस साल पूरी हो गई, छब्बीसवां चल रहा है। और मैंने पीसीएम से अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करी थी, बीएससी मैंने कंप्लीट करी, उसके बाद हम दिल्ली शिफ्ट हो गए थे और वहाँ पे हम लोग UPSC technical teaching defence and one day examination जैसे एग्जामिनेशन की तैयारी करते थे। And first Covid time I was lost my two friend, मेरे दो दोस्त थे, इनकी ऑक्सीजन न मिलने की वजह से डेथ हो जाती है। And that time I was realise कि पैसे से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट ह्यूमन वैल्यूज़ है। एज ए यूथ अगर आप एक सोशल इम्पैक्ट क्रिएट कर पाएँ, वो भी Climate Change जैसे बड़े कॉज के लिए, तो उससे बड़ा कोई नोबल कॉज नहीं होता। और उसी टाइम फिर मैंने डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट पढ़ी थी और डब्ल्यू एच ओ ने मेंशन करते हुए बताया था जो लोग दिल्ली के अंदर रहते हैं वो सिर्फ एयर पोल्यूशन की वजह से टेन पॉइंट सिक्स ईयर्स अपनी ज़िंदगी लॉस कर देते हैं। सिर्फ आपकी लुधियाने की बात करें तो लुधियाना में जो जिस तरीके से ट्रैफिक और जिस तरीके से यहाँ पे पॉल्यूशन है, जिस तरह यहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ है और जिस तरीके से यहाँ पे हम अपनी विरासत नदियों को ख़त्म कर दिए। अगर आप बात करें यहाँ पे ऑन एन एवरेज तो साढ़े आठ साल से ऊपर लोग अपनी ज़िंदगी सिर्फ एयर पॉल्यूशन की वजह से लॉस कर दे रहे हैं, लेकिन इसके लिए कोई इनिशिएट नहीं ले रहा, कोई बात नहीं कर रहा। इसलिए मैं इसी उम्मीद से इस डिस्ट्रिक्ट में आया कि यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट को मिला जाएगा, उनको मेमोरेंडम देके यहाँ पे यूथ के साथ एक ड्राइव की जाएगी, प्लस यहाँ की जो पुरानी चीज़ें हैं उनको जाके देखा जाएगा कि उनको कैसे बचाया जा सकता है।
आप जिस डिस्ट्रिक्ट में जाते हो, कितना समय वहाँ पर रहते हो, प्लांटेशन करते हो, क्योंकि आप एक लेके चले हो, स्लोगन लेके चले हो, पेड़ लगाओ देश बचाओ।
देश बचाओ। डिपेंड करता है वो डिस्ट्रिक्ट्स में एडमिनिस्ट्रेशन मुझे कितना सपोर्ट कर रहा है, डिपेंड करता है वहाँ की लोकल एनजीओ कितना सपोर्ट कर रही है, डिपेंड करता है कि वहाँ की चौथे भारत का चौथा स्तंभ मीडिया मुझे कितना सपोर्ट दे रही है। इससे क्या होता है कि आप वहाँ पे रिलेशंस बिल्ड कर पाते हैं वहाँ के लोकल लोगों के साथ, और जब अच्छा रिलेशंस बिल्ड होता है तो वहाँ पे आप अच्छा काम कर पाते हैं। उम्मीद करता हूँ कि लुधियाना पहुँचा हूँ तो मुझे यहाँ पे बहुत सारा प्यार मिलेगा।
अब अभी तक आप कितने पेड़ लगा चुके हो?
छत्तीस हज़ार ज़्यादा पेड़ लगा चुका हूँ सर मैं।
छत्तीस हज़ार।
जी सर।
तो अभी आप जिस ज़िले में जाते हो फिर आपके पास फ़ोटोज़ का भी आपने जिक्र किया है, तो फिर उनसे कैसे मतलब बातचीत होती है?
हाँ जी।
जैसे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से आपने बात की है और लीडरों से आपने बातचीत की है।
मैं बेसिकली दो चीज़ पे मेरा फोकस है। एक तो ये कि आप देखेंगे जब भारत देश हमारा आज़ाद हुआ था और उसके बाद जब पहली जनगणना हुई थी 1952 में, तो केवल हमारे पास केवल 36 करोड़ लोग थे। आज हमारे पास में 142 करोड़ लोग हैं। 20 करोड़ का यूजर बेस क्लास वन से क्लास ट्वेल्व के बीच में, जिसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं है।
जी।
तो मेरा मेन फोकस होता है कि कैसे युवाओं को यूटिलाइज़ किया जाए, और इसी वजह से मैं टेन थाउजेंड स्पीसीज़ के ऊपर स्टडी कर रहा हूँ। और उनको स्टडी करने के साथ मैं चाहता हूँ कि भारत की शिक्षा व्यवस्था की मेन स्ट्रीम में उसको लाया जाए। जब बच्चा हमारा स्कूल जाए तब हम बच्चे को स्कूल तरफ से एक पेड़ दें, बच्चा उस पेड़ को प्लांट करे, उसकी एक साल की ग्रोथ के बिहाफ पे हम उसको बोनस मार्क्स दें। अगर ऐसा कर पाए तो आपके पंजाब की केवल बात करें तो यहाँ पे हम पचास लाख पेड़, पूरे देश की बात करें तो बीस करोड़ से ज़्यादा पेड़ तो लगा पाएंगे, प्लस बीस करोड़ परिवार को भी।
स्कूलों स्कूलों में भी जाते हो?
हाँ, स्कूल सेमिनार्स मैं करता हूँ। अभी तक अस्सी हज़ार से ज़्यादा बच्चों का मैं सेमिनार ले चुका हूँ।
जी।
जी।
पेरेंट्स का कैसा सहयोग है और आपका ये खर्च वगैरह कैसे चलता है, थोड़ा सा बताओगे?
मेरी फैमिली का बड़ा आ, मैं बहुत थैंकफुल रहूँगा कि होल लाइफ उन्होंने इस नोबल कॉज के लिए मुझे सपोर्ट दिया। दूसरा ये कि अपनी ओन मनी में वेयर कर रहा हूँ। अभी तक मैंने बहुत सारे ट्राई किया इस देश में स्पॉन्सरशिप्स के लिए, बट वो स्पॉन्सरशिप मुझे नहीं आ पाई। बट कोई बात नहीं, अभी मैं अपनी ओन मनी ही वेयर कर रहा हूँ सर।
जी।
जी सर।
तो अभी नौजवानों के साथ यहाँ मुलाकात हुई है लुधियाना में?
अब मैं कल शाम को यहाँ पर पहुँचा हूँ और आज सैटरडे है, आज क्योंकि यहाँ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस भी बंद रहता है, बट अभी फ़िलहाल मेरे डीसी मैम को मैंने ज्ञापन दिया है। और अब कल संडे का दिन है, तो कल संडे मैं यहाँ की कुछ लोकल लोगों के साथ में कनेक्ट करके जो पुराने स्पॉट्स थे जिसको मैं विजिट करने वाला हूँ, और मंडे को यहाँ पे प्लांटेशन ड्राइव किया जाएगा, स्कूल सेमिनार्स किया जाएगा, और आफ्टर दैट मैं यहाँ से चंडीगढ़ निकलूँगा और वहाँ पे सीएम को मिल के ज्ञापन दिया जाएगा।
ਸੋ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਜੋ ਅ, ਅਯੋਧਿਆ ਨਗਰੀ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਹੈ ਔਰ ਤਕਰੀਬਨ ਤਕਰੀਬਨ 14,000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਤੈਅ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮਕਸਦ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਹੈ ਕਿ ਪਰਿਆਵਰਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਪੇੜ ਲਗਾਉਣਾ ਔਰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਪੇੜ ਪੌਦੇ ਲਗਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਿਲ ਸਕੇ ਤੇ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਰਜਿੰਦਰ ਅਰੋੜਾ, News18 Punjab.